Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। तो आज निशा की रसोई में इस तरह से बनाएँ टेस्टी से आलू प्याज के पकौड़े, जो कि इतने टेस्टी होंगे और इस ठंड में बनाइए तो घर पे जब कोई मेहमान आए तो झटपट ये पकौड़े बनाकर आप खिला सकते हैं। टेस्टी और चटपटे आप इस तरह से एक बार बनाएंगे, बड़े बच्चे जिसको भी आप देंगे खाने के लिए, हर कोई दोबारा इसकी डिमांड ज़रूर करेगा और पूरी प्लेट चट हो जाएगी इन पकौड़ों की। तो चलिए इन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं टेस्टी से बहुत पकौड़े friends. तो यहाँ पर देखिए मैंने दो बड़ी कटोरी भरकर प्याज को इस तरह से बारीक कट कर लिया है, छील कर धुलकर अच्छे से कट कर लिया है बारीक। एक बार इस तरह से इन पकौड़ों को ज़रूर बनाइएगा। जितनी प्याज ली है उतने ही दो कटोरी मैंने यहाँ पे आलू को बारीक कट करके ले लिया है। उसके बाद डालेंगे इनमें कुछ ड्राई मसाले जो कि इनके स्वाद को बहुत ज़्यादा बढ़ा देगा। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच डाला है हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद डालेंगे इसमें खूब सारा हरा धनिया, जो कि अब इस समय ठंड में आ रहा है, जो कि फ्लेवर को बढ़ा देता है। और एक कटोरी भर कर मैंने हरा धनिया इस पर डाल दिया है। और साथ ही डालेंगे इसमें आधा इंच अदरक का टुकड़ा जो मैंने कद्दूकस करके ले लिया है, आप इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। और साथ ही साथ डालेंगे इसमें नमक, क्योंकि friends हम इसमें बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हम नमक डाल देंगे जिससे कि आलू और प्याज अपना पानी रिलीज़ करते हैं। जब हम मिक्स करेंगे तो ये रिलीज़ करेंगे अपना पानी, इसमें हमें अलग से पानी नहीं डालना है। जब हम पानी डालकर बनाएंगे तो ये पकौड़े सॉफ्ट हो जाएंगे, करारे नहीं बनेंगे। एक चम्मच मैंने डाला है यहाँ पे अजवाइन। अजवाइन को डालना है, इसमें बहुत ही फ़ायदेमंद होता है क्योंकि जो बेसन है वो थोड़ा सा बादी होता है। अजवाइन डाइजेशन को अच्छा रखता है और स्वाद को बढ़ाता है। और एक चम्मच डाल दिया है, एक छोटा चम्मच मैंने डाला है आमचूर पाउडर और एक छोटा चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर। और इन मसालों को अच्छे से इन आलू और प्याज के साथ हमें मसल मसल कर मिक्स करना है कि ये इक्वली सारे जो हमने सामान लिया है सारा सामग्री में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इन्हें हाथों से अच्छे से हमें मसलना है friends. और उसके बाद डालना है यहाँ पे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च डालना भी भूल गई थी तो वो डाल लूँगी। तो यहाँ पे पाँच से छः मैंने हरी मिर्च डाली है। तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हो। और यहाँ पर इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है बेसन मिक्स करने से पहले।
तो इस तरह से हाथों से, मुट्ठी से हमें मसलना है कि जो हमारे सारे मसाले हैं वो आलू और प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो मैं ढेर सारी पकौड़ियाँ बना रही हूँ, जो पकौड़े बना रही हूँ वो इसलिए मैंने इतना सामान लिया। आप अगर थोड़े कम बना रहे हो तो आप थोड़ा कम कर सकते हो, आप एक एक कटोरी का भी बना सकते हो। हम दो दो कटोरी का मेजरमेंट लिए हैं क्योंकि ये संडे के दिन बन रहा है और सबके लिए नाश्ते में बन रही है। तो एक ठंडी में पकोड़े बहुत टेस्टी लगते हैं। फ्रेंड्स, बेसन उतना लेना है, करीब मैं एक कटोरी बेसन लूँगी। तो बेसन इतना लेना है, अगर आपके जो सामान लिए हो उसमें बस हल्की सी जो बाइंडिंग है, मतलब बाइंडिंग अच्छी सी बन जाए। हमें बेसन ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो बेसन का स्वाद आएगा, फिर पकौड़ों में आलू प्याज का स्वाद नहीं आएगा। तो एक कटोरी मैंने यहाँ पे बेसन मिक्स कर लिया है। जब आप हाथ से बांधो तो वो अच्छे से बंध जाए, बस इतना लेना है बेसन। बेसन को हमें ज़्यादा नहीं रखना है फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले भी बताया। अभी आपको ड्राई लग रहा है, जब आप इस तरह से हाथों से मसलोगे तो जो हमने नमक डाला है ना, वो आलू और प्याज अपना थोड़ा पानी रिलीज़ करेंगे, उससे ही हमारा बेसन अच्छे से फिट जाएगा, मतलब अच्छे से मिक्स हो जाएगा और आपको एक अच्छी सी कोटिंग आलू और प्याज पे चढ़ जाएगी। तो इस तरह से हाथों से मुट्ठी से दबा दबा कर हमें करना है मिक्स। तो यहाँ पे देख लीजिएगा, अभी हल्की कम लग रहा था बेसन तो मैंने और मिक्स कर लिया है, मतलब एक कटोरी और दो तीन चम्मच और बेसन इसमें मिक्स हुआ है, क्योंकि इस तरह से हमें देखिए आपको मैं दिखा दूँ, इस तरह से आप बांधें तो ये बंध जाए, बस इस तरह से बंधना है। आलू प्याज आपको दिख रहा है ना, बेसन हमने अधिक नहीं लिया है, ये हमेशा याद रखिए बेसन अधिक रहेगा तो टेस्ट इतना अच्छा नहीं आएगा। तो बस इस तरह से लेना है कि अच्छे से हमारी एक बाइंडिंग तैयार हो जाए बेसन जो पकौड़ों की है। और यहाँ पे मैंने ले लिया है मस्टर्ड ऑयल, उसे कढ़ाई में रख लिया है। मस्टर्ड ऑयल को खूब अच्छे से गर्म कर लिया है सरसों को तेल को। फिर उसके बाद हम इसमें पकोड़े डालेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ मीडियम रख दिया है, हमें ना हाई करना है गैस का फ्लेम फ्रेंड्स, ना ही लो करना है। लो रहेगा तो तेल सोखेगा पकोड़े, और जब हाई रहेगा तो बाहर से तो अच्छे से जल्दी से ब्राउन हो जाएंगे, अंदर से कच्चा रहेगा। तो हमें मीडियम फ्लेम पे इन पकौड़ों को तलना है। पकौड़े अपने हिसाब से छोटे बड़े आप तल सकते हो। तो इस तरह मतलब छोटे बड़े आप अपने हिसाब से डालेंगे, उस हिसाब से वो तैयार होंगे। ना इसमें हमें लगना लेना है बेकिंग पाउडर, ना ही कोई सोडा। और पकौड़े इतने टेस्टी तैयार होंगे कि आपको मैं बता नहीं सकती। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आनी है। और पकौड़े जो भी खाएगा आपकी तारीफ़ ना हो तो कहिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको तारीफ़ ना मिले इन पकौड़ों से। तो आप एक बार जैसे मैंने जो ingredients लिया है आप उस तरह से यूज़ करेंगे तो आपकी डेफिनेटली आपकी तारीफ़ होगी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। और देखिए दो मिनट एक साइड से अच्छे से सिक जाने के बाद इसे हमें पलट देना है और इसे अलट पलट कर आपको अच्छे से ब्राउन होने तक सेकना है। अब गैस का फ्लेम मीडियम रखना है फ्रेंड्स, बस ये ध्यान रखिएगा गैस का फ्लेम आपका मीडियम होना चाहिए, लो ना ही हाई होना चाहिए। और पकौड़ों को अच्छे से हमें पका लेना है इस तरह से अलट पलट के कि इक्वली कलर आ जाए। और उसके बाद सारा बैच हमें इसी तरह से तल कर रेडी कर लेना है। आप हरी चटनी के साथ, सॉस के साथ, चाय के साथ, जिसके चाय चाय साथ चाहते हो आप सर्व करें। और ये पकौड़े बहुत ही डिलीशियस होते हैं, बहुत ही अच्छे होते हैं। तो आप इस ठंड में इसे ज़रूर ट्राई करिए। तो दूसरा बैच भी मैंने डाल दिया है और ये देखिए हमारे दूसरे बैच भी इसी तरह से तैयार हो जाएँगे। तो हम फटाफट चलिए सारे पकौड़े सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए हमारे आलू प्याज के पकौड़े सर्व कर लिए, बहुत ही टेस्टी हैं और बहुत ही लाजवाब ये पकौड़े रेडी हुए हैं फ्रेंड्स। तो इन्हें आप, मैं तो सॉस के साथ ही सर्व कर रही हूँ क्योंकि अभी मॉर्निंग का टाइम है, जल्दी जल्दी सबका बाहर जाने का टाइम होता है। तो फटाफट इन पकौड़ों को दे देती हूँ चाय और सॉस के साथ। आपके पास टाइम है तो चटनी बना लीजिएगा, चटनी के साथ भी ये बहुत अच्छे लगते हैं, या फिर आप इसी तरह खाइएगा, ये इस तरह भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये देखिए सॉस लगाकर ये और आलू प्याज अच्छे से पक गए हैं। आपको मैं बता दूँ आलू प्याज बहुत अच्छे से पक गए हैं, तो बहुत ही टेस्टी ये पकौड़े हैं। तो चलिए फ्रेंड्स झटपट बनाइए और खाइए और फिर इसकी बारे में ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अगर ये रेसिपी मेरी आलू प्याज के पकौड़ों की अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं या फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। फ्रेंड्स फैमिली के सोशल मीडिया पे मेरे चैनल मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो को लास्ट तक देखते हुए ही कमेंट करें और मेरी रेसिपी को ज़रूर पूरा देखें। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye friends.